तो भाई लोग, जैसा कि आप लोगों को पता है, मेरा पहला कंसोल जो था वो था PS4 Fat। फिर उसके बाद मैंने PS4 Slim लिया, फिर उसके बाद मैंने PlayStation 5 जो पुराना वाला मेरा, आप जिस पे वीडियोस वगैरह देखते होगे, PlayStation 5 Fat लिया। एंड जो PlayStation 5 Slim आपने देखा था एक्चुअली में वो मेरा नहीं था, वो मेरे फ्रेंड वेनम टेक यानी शिवम अरोड़ा भाई का था। उनको मैंने यहाँ से वीडियो बना के वापस भेजा दिया था। एंड अभी जो PlayStation Slim देख रहे हो ये अब मेरा है। जब इंडिया में लॉन्च हुआ वो कोइंसिडेंटली मेरे पुराने वाले PS5 की काफ़ी अच्छी वैल्यू मुझे मिल गई, तो मैंने सोचा कि यार अब वक्त आ गया है PlayStation 5 Slim में अपग्रेड करने का, क्योंकि कोई रिस्क भी नहीं रहेगा। कहीं ना कहीं मुझे एक साल की वारंटी मिल जा रही है और उसके अलावा स्टोरेज भी थोड़ा बढ़ जा रहा है, थोड़ा डिज़ाइन नया सा रहेगा, आगे दो टाइप सी पोर्ट मिल जा रहे हैं। एंड एक और फैक्टर है जिसकी वजह से मैंने PlayStation 5 Slim में अपग्रेड किया, वो है इसका जो कॉम्पैक्टनेस है। मतलब डिस्क ड्राइव निकाल के इसे मैं अगर बैग में भर के अपने गांव या घर पे जहां पे जाता हूं वहां पे ले जा सकता हूं, तो बहुत अच्छी बात होगी। ये बहुत बड़ा फैक्टर है जिसकी वजह से मैंने इसे चूज़ किया। जैसा कि अभी आपको पता है, एक हफ्ते पहले मैं अपने विलेज गया था, वहाँ पे मैं अपना प्लेस्टेशन नहीं लेके गया था क्योंकि भाई फ्लाइट से आने जाने में ना बहुत प्रॉब्लम होती है, निकाल के चेक कराना एंड ऑल, बहुत आप लोगों को पता होगा. और इस बार सिर्फ अनबॉक्सिंग ही नहीं करूंगा मैं, साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि ये जो इंडियन वाला वेरिएंट है इसमें क्या क्या डिफरेंसेस या चेंजेस हैं कह सकते हो, जिसे आप इससे ये आइडेंटिफाई कर पाओ कि ये एक इंडियन वेरिएंट है और कोई भी आपको इंपोर्टेड वर्जन चिपका के स्कैम ना कर दे। तो ये एक आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हो जाएगी। एंड भाई देखो ना, आप लोगों के लिए मैं ऐसे एक्सक्लूसिव कंटेंट हमेशा से लाते रहा हूँ। अब गेमिंग से रिलेटेड, कंसोल से रिलेटेड चैनल पे आपको कंटेंट पूरा देखने को मिलेगा। तो बस एक रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के कि सब्सक्राइब कर दोगे, बिल्कुल फ्री है वो आप लोग के लिए, लेकिन मेरे को बहुत मोटिवेशन मिलता है, बहुत अच्छा लगता है और ऐसे मज़ेदार वीडियो बनाने में ना एकदम एक्साइटमेंट आती है। और कहीं भी जाके वीडियो बनाना हो या कोई भी चीज़ ला के वीडियो बनानी हो तो उसमें थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब कर देना, है ना। तो गाइस चलो फटाफट से कर लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, let's go. अब देखो भाई, ये रहा हमारा PS5 Slim Indian वाला। अभी से कैसे पहचानना है आपको ये PS5 Slim Indian वाला है। यहाँ पे देख सकते हो लिखा है सोनी 1 ईयर वारंटी, मतलब कि ये इंडियन वाला वेरिएंट है और इसमें आपको वारंटी मिलेगी। और दूसरी चीज़ की यहाँ पे बैक की भी सील आपको चेक कर लेनी है। बैक की सील यहाँ पे देख सकते हो, ये भी ऑफिशियल सोनी की सील है, तो ये भी जरूर से चेक कर लेना आप लोग। एंड उसके अलावा सामने की तरफ देखो तो सामने की तरफ एक सील ये भी आपको चेक कर लेनी है कि ये सील सही है कि नहीं। इस सील से कोई मतलब नहीं, ये तो कट करके कोई भी दूसरी लगा सकता है, बट ये जो दो सील है, एक ये वाली और ये पीछे वाली, ये सिर्फ सोनी के ही पास रहती है ये सील, तो ये सील्स जरूर चेक कर लेना। एंड उसके अलावा वारंटी के लिए ये चीज़ चेक कर लेना। और अंदर भी कुछ वारंटी के लिए मिलता है पेपर, वो मैं अभी आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो चलो पहले इसको कर लेते हैं कट। भाई साहब कितनी भी बार मैं डब्बा खोल लूँ लेकिन सेम फीलिंग आती है भाई। एंड एक बार पीछे से भी डब्बे को दिखा दो तो देख सकते हो पीछे से भी डब्बा कुछ उसी तरीके से रहता है, सेम ही रहता है। एंड अदर लैंग्वेज में ये लिखा हुआ है, तो ये मत समझना कि किसी और कंट्री का है, ये इंडियन वाले में भी अदर लैंग्वेज में ही लिखा हुआ है, तो देख ही सकते हो भाई। चलो इसको निकाल लेते हैं बाहर।
हाँ जी गाइस, तो हमने इसको इसके डब्बे से बाहर निकाल लिया है। देख सकते हो इस डब्बे के अंदर डब्बा रहता है। और एक और चीज़ रहती है ऊपर के साइड में, ये रहा भाई हमारा वारंटी कार्ड जो सिर्फ आपको इंडियन वेरिएंट में मिलेगा। और यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है Sony India private limited warranty card, और ये वैलिड ओनली इन इंडिया, मतलब ये इंडियन वेरिएंट है, इंडिया में ही इसकी वारंटी वगैरह आपको मिलेगी। तो इसको जो भी है फिल वगैरह करके आपको वारंटी वगैरह जब भी लेना हो आपको मिल जाएगी। उसके साथ एक छोटा सा यूज़र मैनुअल भी दिया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हो सोनी इंडिया की तरफ से ये यूज़र मैनुअल है, जो आपके डब्बे में होगा उससे अलग ये यूज़र मैनुअल है। ये यूज़र मैनुअल सोनी इंडिया की तरफ से है। तो ये दोनों कंटेंट सिर्फ इंडियन वाले डब्बे में मिलेंगे। इसके अलावा भी और देख लेते हैं क्या क्या है। एक और चीज़ आपको जो डिफरेंट मिलेगी वो है इंडियन वाला ये प्लग। देख सकते हो ये जो पावर प्लग आपका रहेगा ना वो इंडियन वाला रहेगा, कुछ राउंड वाला। बाहर की कंट्री वाला जो रहता है उसमें चपटा सा रहता है या स्क्वायर सा रहता है, ऐसा रहता है। इंडिया वाले में इंडियन वाला रहेगा। और इस पर भी देख सकते हो प्रॉपर सीलिंग वगैरह और टैग्स वगैरह लगाया गया है। इसके अलावा हमारे को यहाँ पे HDMI cable मिली जाती है एंड एक type C to type C cable मिलती है। हॉरिजॉन्टली प्लेस करने के लिए स्टैंड भी आपको मिलता है। ये कैसे करते हैं वो मैं आपको बता दूंगा। एंड भाई ये रहा हमारा कंट्रोलर। भाई साहब डुअल सेंस वाला कंट्रोलर भी आपको इसमें मिलता है। देख सकते हो भाई एकदम ब्रांड न्यू डुअल सेंस, क्या बात है भाई। तो ऊपर के सेक्शन में कुछ इतनी सारी चीजें रहती हैं। अभी नीचे वाला सेक्शन ओपन कर लेते हैं, ऐसे कर लेंगे ओपन। तो हाँ जी, यहाँ पे नीचे हमारा रहेगा PS5 obviously. And यहाँ पे एक्चुअली में PS5 की यूज़र मैनुअल मिलती है जो हर डब्बे में आपको मिलेगी। किसी भी कंट्री से परचेस करोगे ये वाली यूज़र मैनुअल आपको मिलेगी ही मिलेगी। और ये वाली भी मिलेगी भाई, ये तो कुछ ज़्यादा ही मोटी तगड़ी यूज़र मैनुअल दे दी है इन्होंने, तो इसे आप चाहो तो चेकआउट कर सकते हो। देख लो भाई, ओ हो हो क्या बात है, ये देखो भाई। सो गाइस देख सकते हो इस तरीके से रहेगा हमारा PS5 slim. Obviously ये इंडिया वाला है और बाहर वाले में और इसमें कोई खास डिफरेंस कुछ भी नहीं होता है। पीछे से भी देख लो, आगे से भी देख लो, एज it is रहेगा जैसा हमारा नॉर्मल वेरिएंट बाहर की कंट्रीज का रहता है। तो यार कुछ इतनी सारी चीज़ें रहती हैं हमारे PS5 slim India वाले डब्बे के अंदर में। अब डिफरेंस क्या क्या है जैसा कि मैंने आपको दिखाई दिया, कुछ आपको पेपर्स एक्स्ट्रा मिलते हैं अंदर एंड ये वाली केबल जैसा कि आपको मिलती है इंडिया वाले टाइप में, एंड बाकी सारी चीज़ें ऑलमोस्ट सेम है। तो ये रहा हमारा PS5 slim। अब इसको कनेक्ट करूंगा मैं, अपनी ID वगैरह लॉगिन करूंगा एंड वर्टिकल स्टैंड जब भी आएगा वो वर्टिकल स्टैंड भी मैं लगा के आपको दिखा दूंगा। तो भाई यहाँ पे देख सकते हो मैंने कनेक्ट करा लिया अपना PS5 अपनी टीवी से और बोल रहा है कंट्रोलर कनेक्ट कराने के लिए, तो कंट्रोलर भी कनेक्ट करा लेते हैं। और यहाँ पे ना मैं आपको डेटा ट्रांसफर का भी प्रोसेस बता दूंगा कि मैं अपना डेटा ट्रांसफर पुराने वाले कंसोल से कैसे करूँगा। तो चलो फटाफट से डेटा ट्रांसफर भी मैं कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो प्रिपेयर फॉर डेटा ट्रांसफर भी लिख के आ गया है। इसको कंटिन्यू करते ही आपको ना अपना दूसरा वाला PS5 भी ऑन करना है जिससे आपको डेटा ट्रांसफर करना है। दोनों सेम वाईफाई से कनेक्टेड रहने चाहिए, तो उसे मैं ऑन कर लेता हूँ। एंड दूसरा वाला PS5 मैंने अपने मॉनिटर से कनेक्ट करा रखा है अपने PC के साथ में, तो देख ही सकते हो इसको भी मैंने ऑन कर लिया है। अब उधर वो डिटेक्ट हो जाएगा। एंड जैसा कि आप देख सकते हो PS5 iOS लिख के आ गया है यहाँ पे मेरा, इसमें मैं कंटिन्यू कर दूंगा। एंड देखो कंटिन्यू करते ही इधर क्या बता रहा है कि 5 मिनट के अंदर ना आपको अपने दूसरे PS5 पे जाके 1 सेकंड के लिए पावर वाली बटन दबानी है जब तक कि वो बीप ना करे एक बार, ठीक है। तो वो भी कर लेते हैं।
जैसे ही आप ये बटन दबाते हो आपका पुराना वाला PS5 कुछ इस तरीके की स्क्रीन शो करता है कि आप इसे बंद मत करो, प्रिपेयरिंग फॉर डेटा ट्रांसफर। और अपने नए वाले PS5 में क्या स्क्रीन आ रही है चलो वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे नए वाले PS5 की स्क्रीन पे कुछ ये चीज़ें शो होती हैं, जिसमें स्टेप 1 में लिखा है कि transfer user accounts information, save data and console settings. Step 2 में लिखा हुआ है transfer screenshot, video clips, games and app after restart. तो ये चीज़ें स्टार्ट होने के बाद ट्रांसफर होंगी। तो चलो ये कर लेते हैं। अब देखो इसमें आप अनचेक भी कर सकते हो कि क्या क्या आपको चाहिए क्या क्या नहीं, क्योंकि ये काफ़ी टाइम लेगा। सारी चीज़ें आपको चाहिए तो सब पे टिक करके आप यस कर दो। तो मुझे सब कुछ ही चाहिए तो मैं सब पे टिक करके यस कर दे रहा हूँ। एंड भाई ये काफ़ी टाइम टेकिंग प्रोसेस था। I mean 20 to 25 minutes तक ये ट्रांसफ़र हुआ एंड उसके बाद जाके मेरी स्क्रीन ओपन हुई। तो मेक श्योर कि इतना टाइम और पेशेंस आपके पास हो। अगर नहीं है तो डायरेक्टली ऑन करके मैनुअली भी ट्रांसफ़र कर सकते हो डेटा। अगर PS Plus के मेंबर हो तो कोई टेंशन ही नहीं है आपको। एंड देख सकते हो राइज ऑफ the Ronin की डिस्क मैंने इंस्टॉलेशन के लिए डाल दी थी सेटअप पे ही, और यहाँ पे रिज्यूम एक्टिविटी मतलब जहाँ तक मैंने गेम खेला था वहाँ से डायरेक्टली यहाँ पे स्टार्ट के लिए दे दे रहा है, क्योंकि मैंने डेटा ट्रांसफ़र कर लिया है। अब और भी गेम्स वगैरह जो भी हमारे कंसोल में थी वो भी यहाँ पे ट्रांसफ़र हो रही हैं, और उसमें भाई साहब देख सकते हो 9 घंटे बताया जा रहा है, अभी तो 21-20 घंटे बता रहा है, लेकिन हाँ यहाँ पे 9 घंटे बता रहा है, तो आराम से आपका 6-7 घंटे तो लगेगा पूरी गेम ट्रांसफ़र होने में। अगर आपका इंटरनेट अच्छा है तो आप डाउनलोड कर सकते हो। और डेटा ट्रांसफ़र का बेनिफिट ये है कि आपका इंटरनेट बच जाएगा, और दूसरी चीज़ ये कि अगर आप PS Plus के मेंबर नहीं हो तो भी आप अपना पूरा डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो हाँ भाई ये थी कुछ बातें हमारे PlayStation 5 Slim के बारे में। अब देखो यार PlayStation 5 Slim almost specs wise same है हमारे PlayStation 5 Fat के। अगर आपने कुछ ही दिनों पहले PlayStation 5 Fat purchase किया है तो टेंशन लेने वाली ऐसा कोई बात नहीं है, कोई बहुत बड़ी गलती नहीं करी है आपने। आपका PlayStation 5 Fat भी वही काम करेगा जो ये वाला करेगा। बस एक ये नया डिजाइन है विथ मोर स्टोरेज, और स्टोरेज का भी ऑप्शन आपके पास रहता है PlayStation 5 Fat में भी। और कहीं ना कहीं आपको PlayStation 5 Fat इससे सस्ता ही मिला होगा क्योंकि ये 55,000 का है। स्टोरेज का भी ऑप्शन वहाँ पर है, आप चाहो तो स्टोरेज और बढ़ा सकते हो। इसमें 1 TB की मिलती है, आप 5-6 हज़ार रुपये ऐड करके उसमें 1 TB add कर दो तो वो 1.8 TB हो जाएगा। तो बढ़िया चीज़ है भाई, PlayStation 5 फैट तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो फिर भी आपको स्लिम चाहिए तो जिस भी डीलर से आपने फैट लिया है ना उन्हीं के पास जाके बोलो कि भैया ये मेरा कुछ ही दिन पुराना फैट है, मेरे को स्लिम चाहिए या कितना डिफरेंस पे करना होगा। तो डिफरेंस कुछ ना कुछ अमाउंट पे करके आप चाहो तो स्लिम ले सकते हो, बट मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। फैट ले लिया तो चलने दो भाई अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इसके अलावा मेन पॉइंट ये है कि मैं एक कॉन्टेंट क्रिएटर हूँ, मेरा पूरा का पूरा यूट्यूब चैनल ही कंसोल पे बेस्ड है, स्पेशली प्लेस्टेशन पे। तो लेटेस्ट जनरेशन का कंसोल भी ओन करना मेरे लिए एक वो बात हो जाती है कि भाई हाँ होना चाहिए मेरे पास। तो आप लोग अपने हिसाब से ये देखो कि आपको सिर्फ गेमिंग करनी है, कंटेंट वगैरह बनाना है तो ठीक है, अदरवाइज गेमिंग करनी है तो आपका फैट वाला भी कोई दिक्कत नहीं है। अभी बात कर लेते हैं PlayStation 5 fat का प्राइस क्या कम होने वाला है या नहीं। तो 110% कम होने वाला है भाई। कब कम होगा मैं आपको अगर इनसाइड न्यूज़ दूं तो आने वाले मंडे से लेके वेडनेसडे के बीच में इसका प्राइस कम हो जाएगा। और ये आप लोग ये सोच रहे हो कि प्राइस कितना कम होगा, तो मैं आप लोग को ये बता दूं कि आपके स्टैंडर्ड कंसोल का प्राइस नहीं कम होगा, जो भी बंडल वाले आ रहे हैं ना उन पे आपको ऑफर आएगा। 56,000 का चल रहा है तो उस पर 10,000 ऑफ हो गया, 46 का हो सकता है, कुछ कुछ 43 के भी हो सकते हैं। तो इतना समझ लो कि इतना तक आपको डिस्काउंट आ सकता है आने वाले टाइम में। तो जो लोग भी अभी playstation 5 फैट लेने का सोच रहे हैं, मंडे से लेके वेडनेसडे तक का वेट कर लो, देख लो प्राइस ड्रॉप आ जाना चाहिए जहां तक मुझे लग रहा है। नहीं आएगा तो उसी वीक में कुछ ही दिन में आ जाएगा 110%। एंड अगर प्राइस ड्रॉप आता है तो 100% मैं जाके स्टोर पे वीडियो बनाऊंगा, कुछ स्पेशल ऑफर्स वगैरह की पता ही आपको, मैं वीडियो बनाता हूं। एंड थर्ड पॉइंट की बात कर लें कि डिजिटल और डिस्क वाले में डिफरेंस क्या है। बहुत लोगों के माइंड में बहुत सारे कंफ्यूजन है दोनों वेरिएंट्स को लेके। अभी देखो, अभी के टाइम पे ना जो हमारा स्लिम है उसमें आप डिजिटल ले सकते हो। मैं आपको ये समझा दूं कि ये जो स्लिम है इसका ये जो डिस्क ड्राइव आप देख रहे हो ये डिटैचेबल है। जैसा कि वीडियो में भी आप देख सकते हो, पुरानी भी स्लिम की वीडियो मैंने दिखाया था कि उसका डिस्क ड्राइव डिटैचेबल हो जाता है, डी रजिस्टर्ड होता है, रजिस्टर्ड होता है, ऐसे करके इसका डिस्क ड्राइव है। और सोनी सेपरेटली इसका डिस्क ड्राइव सेल भी करता है, ठीक है। और जिनका डिजिटल है उनके लिए कैसे हेल्पफुल होगा, जब भी उनको डिस्क लगानी होगी, अगर उन्होंने डिस्क ड्राइव परचेज कर लिया अलग से तो वो डिस्क ड्राइव लगा के डिस्क से भी गेम खेल सकते हैं। और अगर इसका डिस्क ड्राइव इंडिया में आता है तो उसका अलग से प्राइस 100% 10,000 रहने वाला है, क्योंकि फॉरेन कंट्रीज में कुछ $80 है, तो उस हिसाब से मतलब लगा लो कि हाँ इसका प्राइस यहाँ पे 10,000 रहने वाला है, क्योंकि हमारे playstation 5 डिजिटल और डिस्क वाले वेरिएंट के प्राइस डिफरेंस ही 10,000 है। तो डिस्क ड्राइव का भी प्राइस इन लोग 10,000 ही रखेंगे, उससे ज़्यादा हो सकता है, ज़्यादा भी रख सकते हैं, लेकिन उससे कम तो नहीं रखेंगे। ये चीज़ें हैं। अगर आपका बजट अभी नहीं हो पा रहा है, आपका बजट डिजिटल का है, तो अभी के टाइम पे playstation 5 slim का डिजिटल वेरिएंट ले सकते हो, लेकिन playstation 5 फैट का डिजिटल वेरिएंट मत लेना, क्योंकि उसमें आपको डिस्क ड्राइव लगाने का ऑप्शन नहीं रहता है। कुछ लोग कहते हैं कि भाई अगर हम डिस्क वाला ले लिए तो क्या सिर्फ डिस्क की गेम खरीदनी होगी, सॉफ्टवेयर गेम्स नहीं चला सकते? ऐसा कुछ नहीं है, इसमें भी सॉफ्टवेयर की गेम चलती है, उसमें भी सॉफ्टवेयर की गेम चलेंगी, सिर्फ डिस्क वगैरह डिजिटल में नहीं लगा सकते, बाकी सारी चीजें सेम है। एंड इसके अलावा ये बात कर लेंगे भाई मैंने playstation 5 pro का वेट क्यों नहीं किया, क्या आपको playstation 5 pro का वेट करना चाहिए या नहीं? तो सीधे सीधे बता दूं भाई मैंने नहीं किया वेट, क्योंकि मैं playstation 5 pro पे वीडियो बनाने में तो इंटरेस्टेड हूं, जिस दिन आएगा उस दिन मैं ला के वीडियो तो बना दूंगा, बट शायद मैं उसे परचेज ना कर पाऊँ, उतना मेरे पास पैसा नहीं हो पाएगा उस टाइम पे, because वो 70,000 से नीचे नहीं आने वाला है, सीधी सी बात है। अगर कुछ अपग्रेड्स के साथ playstation 5 Pro आएगा तो 110% 10,000 रुपये महंगा रहेगा। वीडियो जरूर आएगी जब भी playstation 5 Pro launch होगा मेरे चैनल पे, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना, है ना। और दूसरा पॉइंट बात कर लें, GTA 6 कैसी चलेगी हमारे playstation 5 slim पे, क्या 60 FPS दे पाएगी या नहीं? देखो मुझे डाउट है कि 60 FPS पे चलेगी, जहां तक मुझे लग रहा है कि 30 FPS पे चलेगी। 4K upscaled resolution पे 30 FPS पे चल सकती है, क्योंकि स्टार्टिंग में जब GTA 5 भी आई थी ना तो वो भी शायद 30 FPS पे लॉक थी। तो स्टार्टिंग में मुझे लग रहा है GTA 6 playstation 5 slim या नॉर्मल वाले playstation 5 पे 30 FPS पे लॉक रहेगी एंड अपस्केल्ड में 4K कराएगी, नेटिव 4K नहीं रहेगा वो भी। देख सकते हो इन दोनों में कुछ इतना सा डिफरेंस है। एंड बाकी हाइट वाइज भी काफ़ी कम है, अगर फेस प्लेट्स वगैरह निकाल के देखो तो भी आपको आइडिया लग जाएगा कि हाँ ये काफ़ी छोटा है, काफ़ी पतला है as compare to PlayStation 5 Fat को सामने रख के मैं बस एक बार दिखाना चाह रहा था और दिखा भी दिया। अगर मेरे पास इतने पैसे होते कि मैं इसे भी साथ ही साथ में ओन कर सकता या रख लेता तो शायद इसे मैं नहीं जाने देता, बट फिर भी भाई कोई नहीं, इसने बहुत साथ दिया है अपना भाई इस चैनल का, एंड शायद लास्ट टाइम दिख रहा है इस चैनल पे। चलो
तो गाइस अगर आपको जानना है कि फिजिकली और इंटरनली डिटेल्ड में क्या क्या डिफरेंसेस है हमारे PS5 Fat और PS5 Slim में, तो मेरी ये वाली वीडियो जाके चेकआउट कर सकते हो। मैं कार्ड में इसकी लिंक दे दूंगा, आप इजीली जाके इसे देख सकते हो, आपको समझ में आ जाएगा।
इससे रिलेटेड परचेस करने की सारी डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहां से परचेस कर सकते हो। हमारा रेफरेंस देने में थोड़ा बहुत आपको डिस्काउंट मिल सकता है क्योंकि अभी ऑन MRP चल रहा है, तो डिस्काउंट वगैरह आपको मिल जाएगा हमारे थ्रू, तो अच्छा ही लगेगा आपको। बाकी चलो, thank you so much for watching video, bye bye and see you in the next one, and don't forget to like, subscribe and share, क्योंकि ऐसे ही मस्त मज़ेदार एक्सक्लूसिव कंटेंट मैं आप लोगों के लिए लाते रहता हूँ। चलो।